दो हज़ार इक्कीस से लेके दो हज़ार चौबीस तक H D F C bank चला ही नहीं। जितना ये दो हज़ार इक्कीस में था उतना ही दो हज़ार चौबीस में है। क्या करें, इससे अच्छा तो एफ डी है। आपने इस तरह के मैसेज ट्विटर पे, फेसबुक पे या अपने फ्रेंड सर्कल में बहुत सारे देखे होंगे। क्या हमें करना चाहिए, इसको जानने के लिए एक कंपैरेटिव स्टडी करते हैं। उस उसके थ्रू मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि हमें H D F C bank में क्या करना चाहिए। नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर सुनील त्रिपाठी है और मैं आपका एडुट्री के प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूं। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और ये हमारी financialliteracy की जर्नी को आगे बढ़ाने में मेरी मदद करें। मैं कोई ब्रोकर एजेंट नहीं हूं, मैं आपको कुछ नहीं बेचूं बेचूंगा। मैं कोई रजिस्टर्ड स्टॉक एनालिस्ट भी नहीं हूं, यानी मैं किसी स्टॉक के एनालिसिस भी नहीं करूंगा। मैं तो केवल आपको एक फाइनेंशियल मार्केट कैसे काम करता है एक educator का व्यू दूंगा, यानी ये वीडियो पूर्णतया एजुकेशन पर्पस से होगी। इसको जानने से पहले, H D F C को जानने से पहले मैं एक स्टॉक पे जाऊंगा जिसका नाम है एस बी आई। ये देखिए, एस बी आई पे चलते हैं और एस बी आई को हम देखते हैं दो हज़ार दो हज़ार कब से, इस स्टॉक को मैं दिखाने की कोशिश करता हूं आपको दो हज़ार सोलह या दो हज़ार सोलह से पहले। देखिए जरा, ये इस टाइम को समझिए, ये इस टाइम फ्रेम को देखिए, दो हज़ार सोलह के अगस्त से लेके दो हज़ार बीस तक। इस चार्ट को आप ध्यान से देखिए। दो हज़ार सोलह में क्या हुआ, फिर सत्रह में क्या हुआ, ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, और ऐसे ही कोई कैंडल बनी पूरे तीन चार साल तक। दुनिया के जितने पेसिमिस्ट लोग हैं या जितने भी सो कॉल्ड इन्वेस्टर्स हैं, आज वो आपको कुछ भी कहें, अगर आप उनके चार साल पहले के उनके पास कोई भी प्रूफ हो तो आप उनके उठा के देखेंगे तो कहेंगे एस बी आई गवर्नमेंट की कंपनी है, बेकार है, किसी फायदा नहीं है, इसमें कोई पैसा नहीं बनता है। वही लोग, वही so called analyst, so called expert and so called, कहते हैं ना आजकल जैसे अगर आपको बच्चे को पढ़ाना हो तो अपने बच्चों को कोई नहीं देखता और दूसरे का कहता है आप इसको सी ए करा दो, आप इसको एम बी ए करा दो, आप उसको बहुत सारे एक्सपर्ट मिल जाते हैं। सेम लोग आपको बताएंगे कि नहीं जी, आज जब इसको देखेंगे तो कहेंगे वाह क्या कंपनी है, तो तीन साल में डबल हो गई, तो आज कहेंगे एकदम ले लो, आज कहेंगे ले लो, उस समय कहेंगे बेकार।
तो आपको इसको समझना पड़ेगा कि कोई स्टॉक जब चढ़ रहा है तो अच्छा है और जब रुक गया या नीचे जा रहा है तो खराब है। अगर आप इस मानसिकता के हैं तो आप कभी पैसा नहीं बना पाएंगे। कोई भी इंसान जो आपसे कहता है कि मैंने ये शेयर खरीदा और ये मेरा शेयर ट्रिपल हो गया, मुझसे सीखो, आप उसको देखो, ऑब्जर्व करो, उसके लाइफ में शेयर खरीदने से क्या उसने कुछ पैसे वेल्थ क्रिएट किए हैं कि आज भी वो नौकरी में पड़ा हुआ है, आज भी वो दिन भर स्टॉक में लगा हुआ है, आज भी वो, अगर वो दिन भर सुबह से शाम तक लगा हुआ है, मजदूरी कर रहा है, तो उसने वेल्थ नहीं क्रिएट किया। क्योंकि stockmarket में जो वेल्थ क्रिएट करता है वो लाइफ को एंजॉय करता है। देखना है तो विजय केडिया जी को देखो, देखना है तो वॉरेन बफेट जी को देखो, देखना है तो रामदेव अग्रवाल जी को देखो। ये लोग आपको stockmarket में दिन भर लगे हुए या नौकरी करते हुए दिन भर नहीं दिखाई देंगे। ये लोग अपनी एनालिसिस करते हैं, एनालिसिस के हिसाब से पैसे को लगा देते हैं। दो चार पाँच दस साल के बाद इनका वो कहते हैं फल पक जाता है, फिर उसको तोड़ लेते हैं। पौधा लगाते हैं, पेड़ होता है, फल पकता है, तोड़ लेते हैं। तो आपको पौधा तभी लगाना है जब आपको जमीन खाली मिले, जब आपको जमीन भरी हुई मिले। ये एस बी आई भरी हुई जमीन है इस समय। इस समय आप यहाँ पौधा लगाएंगे तो छाए में आपका पौधा ग्रो नहीं कर पाएगा। अब मैं आपको इस चार्ट को एक बार फिर दोबारा दिखाऊंगा। पहले इस चार्ट को देखें, सोलह से लेके बीस तक। अब मैं जा रहा हूं H D F C. H D F C bank को अगर आप देखेंगे तो जो एस बी आई में सोलह से बीस तक हुआ, ऊपर गया, नीचे गया, ऊपर गया, फिर नीचे गया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे गया, कुछ ऐसा ही हो रहा है। मेरी तरफ से कोई रिकमेंडेशन नहीं है, मैं रिकमेंड करने की अथॉरिटी नहीं रखता, मैं एक educator हूं। आपको बस ये देखना है कि एस बी आई और H D F C bank ये इंडिया के क्या वो इंस्टीट्यूशंस हैं जो कल परसों परसों डूब जाएंगे। तो आपको इंडिया पे फेथ नहीं है, इंडिया के इंस्टीट्यूशन पे फेथ नहीं है, तो आपको चुपचाप अपने पैसे को एफ डी में पड़े रहने दीजिए, कोई प्रॉपर्टी खरीद लो, गोल्ड खरीद लो, जो आपका मन करे। लेकिन अगर आपको इंडिया के इकोनॉमी पे ट्रस्ट है, अगर आपको लगता है कि ये इंस्टीट्यूशंस डूबेंगे, अगर यस बैंक डूबने लगा तो सरकार ने उसको बचा लिया, वो तो बहुत छोटा सा, और ये डूब जाएंगे ऐसा फीलिंग आती है। मुझे भी नहीं पता ये कब चलेगा, मुझे भी नहीं पता, मेरा वेस्टेड इंटरेस्ट हो सकता है, हो सकता है इसके कुछ शेयर मेरे पास भी हो, तो इसलिए मैं आपको डिस्क्लोजर दे रहा हूँ। आपको बस ये जानना है, समझना है कि अगर ये इंडिया के अच्छे इंस्टीट्यूशन लगते हैं, लगता है कि इकोनॉमी ग्रो करेगी तो आज नहीं तो कल चलेंगे। तो आपको जब मैदान साफ है, यानी शेयर नीचे आया हुआ है, तीन साल से चार साल से नहीं चला हुआ, जैसे एस बी आई में था दो हज़ार उन्नीस बीस में खरीद लिया, दो तीन साल छोड़ दिया, काम खत्म। यही एक सिचुएशन होती है जिसे आपको पकड़ना है, क्योंकि जो आपको एक्सपर्ट है वो आपको ये बता सकता है कि अच्छा शेयर क्या है, अच्छा प्राइस क्या है, आगे क्या होने वाला है।
लेकिन कब होने वाला है अगर कोई आपको ये बताने लगे तो समझ जाना कि वो stockmarket के बारे में कुछ नहीं जानता। जो इंसान आपको ये बताने लगे कि कब होने वाला है वो कुछ नहीं जानता। कोई न्यूज आई, उस न्यूज के बेसिस पे आज रात को कोई न्यूज आ गई, कल मोदी जी ने कहा सोलर लगाएंगे, आज सोलर के कुछ शेयर्स बढ़ जाएंगे, कुछ रेलवे का कुछ हो गया, कुछ फर्टिलाइजर कुछ हो गया, वो क्षणिक होता है, एक दो दिन हो नहीं, वो trading के लिए होता है। I am talking about pure investment. अगर आप एक इन्वेस्टर हैं तो आपको शेयर को अच्छे रेट पे लेके बैठना है। उसी तरह जैसे आप एक आम का पेड़ लगाते हैं, आपने अच्छी जमीन पे अच्छा पौधा लगा दिया, उसमें कब फल आएंगे आइडिया जनरली एक एक कहते हैं एक्सपेक्टेशन लगाया जाता है कि पाँच छह साल में आम का पेड़ फल देने लगे। तो जनरली आप एक्सपेक्टेशन लगाएंगे तीन साल, चार साल, पांच साल में ऐसा होगा, लेकिन वो चार हो जाए या पांच होगा या छह होगा, कई बार सात भी हो सकता है, और उसके लिए आपको तैयार रहना है। अगर आप इस मानसिकता से शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करेंगे तो आपको दुख नहीं होगा, आप अच्छा पैसा बनाएंगे। और ये मैं किताब या कोई वीडियो या कोई टीवी देख के नहीं बता रहा, ये मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूं जो मैंने बीस बाईस सालों से करता आ रहा हूं, जिसकी वजह से उनतीस की एज में मैंने रिटायरमेंट ले लिया। इतना पैसा बना कि मैंने रिटायरमेंट ले लिया। क्या मैं बहुत अमीर हूं? ऐसा बिल्कुल नहीं है, लेकिन इतना है कि वो सफिशिएंट है। तो अगर आपकी उसकी सोच बड़ी करनी पड़ी, सोच बड़ी होगी पैसे बन जाएंगे, अगर सोच को छोटा रखेंगे तो पैसे नहीं बनेंगे। मैं जो कहना चाहता था, मैंने कोशिश की आपको समझाने की। मैं नहीं कह रहा कि शेयर कल को क्या होगा, क्या यहाँ से और नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा। मेरा विजन ये कहता है कि इस तरह के कंसोलिडेशन के बाद अच्छे शेयर अगर आप बीस लेंगे तो उन्नीस में अठारह में आप अच्छे जाते हैं, एक दो में आपके गलत भी प्रूफ होते हैं, लेकिन अठारह अगर आप दस दस परसेंट बढ़े और दो अगर आपके पंद्रह पंद्रह परसेंट भी गिर गए तो भी आपका नेट पोर्टफोलियो बहुत अच्छा प्रॉफिट देता है। और यही मेरा काम करने का तरीका है। इसी तरीके से मैं अपने इन्वेस्टमेंट को चलाता हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ और मिलकर इस परिवार को बढ़ाने में मेरी मदद करें। धन्यवाद।